नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel TET pass all पर।
हेलो।
हाँ हेलो।
हाँ जी, केसरी नमस्कार।
हम्म नमस्कार, बताइए।
केसरी जी, मैं समीर शर्मा, थाना कोतवाली देहात सिकंदराबाद, जनपद से बात कर रहा हूँ, टी टी नब्बे दो हज़ार ग्यारह।
हम्म हम्म
तो बहुत काफ़ी दिनों से प्रयासरत हूँ आपसे वार्तालाप करने के लिए, लेकिन ये मेरा एक दुर्भाग्य कि आपसे मेरी कम्युनिकेशन नहीं हो पा रहा था।
हम्म बताइए।
ठीक है, मैं मुद्दे पर आता हूँ श्रीमान जी।
हम्म हम्म
जैसे कि ग्रुप में आपके मैं ऐड हूँ और लेटेस्ट जो भी अपडेटिंग वगैरह आप लोगों के माध्यम से होती है तो आप लोग कराते रहते हो, मैं सुनता भी हूँ, उसे समझने का प्रयास भी करता हूँ, लेकिन फिर भी ये हम ना समझें, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलती कर बैठते हैं।
हम्म हम्म
उसकी वजह ये भी है कि हम तीन तीन गवर्नमेंट के सताए हुए हैं।
हम्म
ये तीसरी गवर्नमेंट है, पहले अखिलेश, तो सॉरी पहले मायावती, फिर अखिलेश, अब योगी जी।
हम्म
तो हालांकि जैसा कि आप सूचित करने का प्रयास करते हैं तो उससे महसूस भी होता है कि काफ़ी कुछ प्रक्रिया चल रही है, भविष्य के गर्भ में है, लेकिन फिर भी एक डर, टेरर, असमंजस सा बना रहता है मन मस्तिष्क में कि क्या, मैं माफी के साथ अपने साथ बोलना चाहूँगा कि
हम्म हम्म हम्म। आपने अभी अभी कहा कि तीन गवर्नमेंट के सताए हुए हैं, ठीक।
दो के तो है ही है,
हम्म हम्म
तो तीसरे का मैंने इसलिए बोल दिया कि अभी तक तो है ही फिलहाल, मतलब I think भाई पहले अखिलेश जी थे, तो सॉरी मायावती, फिर अखिलेश, अब ये योगी जी, अभी तक तो है ही।
हम्म हम्म।
यदि योगी जी कर देते हैं तो उससे बेटर कोई गवर्नमेंट नहीं है। मैं ना इस जी
बताइए, आप बीएड हैं या बीटीसी या डीएलएड?
बीएड TET दो हज़ार ग्यारह one one five number आठ साइड
आपने आपने प्राइमरी का TET कब पास किया था पहली बार?
इलेवन
दो हज़ार ग्यारह में।
जी।
इसके बाद फिर कब पास किया?
उसके बाद सुपर TET किया था, बस ये भी दो साल पहले जो हुआ था उन्नीस में, अठारह में उन्नीस में
हम सुपर tet TET की बात कर रहे हैं, प्राइमरी का TET दो हज़ार ग्यारह के बाद फिर कब पास किया आपने?
के फिर की नहीं किया।
क्यों नहीं किए?
या तो ये कह लो कि कैपेसिटी नहीं बची, या फिर ये कह लो कि हुआ ही नहीं, जो सच्चाई है।
नहीं तो आपने फिर इसका प्रयास किया था?
मैंने प्रयास भी नहीं किया, सच्चाई तो ये भी है।
अच्छा, तो दो हज़ार ग्यारह के बाद अगर आप प्रयास करना चाहते तो कब प्रयास कर सकते थे?
हम्म नहीं, वो तो मैंने कभी सोचा भी नहीं इस बारे में।
हम जो क्वेश्चन हम जो क्वेश्चन कर रहे हैं उसका आंसर दीजिए कि आपके हम पर्सनल नहीं बात कर रहे हैं। अगर बीएड TET दो हज़ार ग्यारह की बात की जाए कि बीएड वाले जो है प्राइमरी TET दो हज़ार ग्यारह में दिए थे, उसके बाद अगर कोई सफल हुआ नहीं हुआ, जो कुछ हुआ, अगर वो फिर से प्राइमरी TET देना चाहते तो कब दे सकते थे?
जी जी नहीं, एक दो बार एग्जाम हुए हैं, बाद में भी हुए थे एग्जाम tet के लिए, लेकिन अपनी एक मैं अपनी व्यक्तिगत तौर पर बता रहा हूँ, मेरा इंटरेस्ट नहीं बचा था।
हाँ रुक जाइए, आप आप रुक जाइए ना, आप ही के बात पर हम चल रहे हैं। तो आपको तो पहले तो ये भी नहीं पता है कि बीए tet दो हज़ार ग्यारह आपने पास किया, टीईटी दो हज़ार ग्यारह, उसके बाद क्या हुआ क्या नहीं हुआ आपको कुछ भी नहीं पता।
जी जी
अगर पता होता तो आप आंसर क्विक किए होते, बट अभी तक आपने आंसर नहीं किया। हमने आपसे पूछा कि कोई भी बीएड वाला बंदा दो हज़ार ग्यारह में tet पास हुआ या नहीं हुआ, वो उस समय का छोड़ दीजिए, उसके बाद अगर वो प्राइमरी tet देना चाहता तो कब दे सकता था?
जी जी आप बताइएगा, आप अच्छी तरह बता सकते हैं, मुझे जानकारी नहीं है इस विषय में ज़्यादा।
हाँ, तो इसीलिए ना ज्ञानता जब रहेगी तो इसी तरह से हवा में बात करेंगे कि तीन सरकारों के मारे हुए हैं। बीएड tet दो हज़ार ग्यारह की आप हैं और आपको अच्छी तरह पता होगा कि जब टीईटी परीक्षा आया था वो दो हज़ार ग्यारह में आया था पहली बार, और बीएड वालों को पहला और आखिरी मौका दिया गया था, यानी एक ही मौका सिर्फ दिया गया था कि आपको पास करना है पास कर लीजिए, वरना इसके बाद कोई मौका नहीं है आपके पास।
जी जी हम्म
ठीक है।
जी।
उसके बाद बीएड वाले कभी सपना भी नहीं देख सकते थे कि हम प्राइमरी का tet दे सकते हैं, प्राइमरी भर्ती में हम कोई हमें कोई मौका भी मिलेगा।
जी।
तो आपने इस पर कभी ना इसको जानने की कोशिश किया, ना इस पर विचार किया कि आखिर जो है क्यों बीएड वाले नहीं दे सकते थे, तो उन गवर्नमेंटों ने क्या किया, केंद्र में उस वक्त जो सरकार थी वो क्यों नहीं बीएड वालों को मौका फिर दी, या राज्य सरकारें क्यों नहीं दी मौका, उस पर आपने नहीं सोचा। और अगर मौका मिला तो कब दिया गया, कैसे हुआ, ये भी आपको नहीं पता है। दो हज़ार ग्यारह के बाद दो हज़ार अठारह में बीएड वाले फिर दिए हैं टीईटी प्राइमरी का, इसके बीच में नहीं दे सकते थे।
कह सकते हैं जी। मतलब दो हज़ार ग्यारह के बाद अठारह तक कोई tet एग्जाम नहीं हुआ।
एग्जाम हर साल हुए हैं, दे नहीं सकते थे।
जी अच्छा।
तो आप तो बीएड हैं, उसके बाद आप पता नहीं कौन सी दुनिया में रहते हैं, आपको कुछ भी नहीं पता। नौकरी चाहिए लेकिन हम नियम कानून नहीं जानेंगे, परिस्थितियाँ स्थितियाँ क्या हैं वो हम जानने की कोशिश नहीं करेंगे। तो आप बस एक ही पकड़ कर बैठे कि नौकरी चाहिए नौकरी चाहिए, तो उससे नौकरी मिल जाएगी।
हम लोग क्यों नहीं दे सकते के बीच में क्या समस्या थी?
क्या समस्या थी? बीएड कभी भी प्राइमरी के लिए बना ही नहीं था। सिर्फ दो हज़ार ग्यारह में मौका दिया गया tet देने का।
ठीक है
उसके पहले जो था बीटीसी वाले रखे जाते थे। दो हज़ार से दो हज़ार दस के बीच में बीटीसी बंद था तो विशेष बीटीसी रखे जाते थे।
जी
और दो हज़ार ग्यारह में टीईटी आने के बाद पहली और आखिरी बार दिया गया मौका बीएड वालों को कि भैया टीईटी पास कर लो।
जी
उसके बाद बीएड वालों को प्राइमरी से भर्ती से ही बाहर कर दिया गया, ना आप टीईटी दे सकते हैं ना प्राइमरी की किसी भर्ती में आप शामिल हो सकते हैं।
जी जी।
ये दो हज़ार अठारह में फिर से आया है कि बीएड वाले प्राइमरी की भर्ती में शामिल हो सकते हैं। जब सुप्रीम कोर्ट से ये गवर्नमेंट आई है दो हज़ार सत्रह में, वर्तमान में जो उस गवर्नमेंट है यूपी में दो हज़ार सत्रह में आई है ना, आने के बाद इन्होंने जो जो अपना वादा किया था उस पर काम करना शुरू किए।
जी जी जी
आरटी एक्ट समस्या बन रहा था जजमेंट कराने में, आरटी एक्ट को केंद्र सरकार से उसका पाँच साल समय बढ़वाए हैं, वो आपको नहीं पता होगा।
जी जी
उसके बाद जजमेंट हुआ है, जजमेंट के बाद केंद्र सरकार से बीएड वालों को प्राइमरी में वैलिड करवाया गया है, ये दो हज़ार अठारह में हुआ है, एन सी टी ने लेटर जारी किया दो हज़ार अठारह में। इसके बाद आप देख रहे हैं कि अभी लाइफ टाइम हुआ है, tet एक्सपायर हो चुका था, तो वो केंद्र सरकार से जो है लेटर लिख करके करवाया गया है।
जी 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 बिल्कुल
तो आप तो सोए रहेंगे तो आपको तो कुछ हो ही नहीं रहा है, तीन सरकारों के मारे हुए हैं आप।
जी। नहीं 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 नहीं, मैं अब तक की ये कह रहा हूँ, ये अब अब हम अब हमारी जो दुर्दशा है, हमारी जो
मतलब आप मतलब आपकी जो मिसेज या माताजी या बहन जो भी हो घर में, अगर वो खाना पका रही हैं तो जब तक वो आपके मुंह में नहीं चला जाएगा तब तक आप कहेंगे वो लोग कुछ कर ही नहीं रही हैं।
जी जी
आप यही कहना चाह रहे हैं ना कि जब तक आपके मुंह में खाना नहीं जाएगा तब तक आप एक्सेप्ट करने को नहीं तैयार होंगे कि खाना भी कहीं पक रहा है।
सर हो सक जी जी नहीं सर, ये, जब तक मुंह में खा, ये तो आपकी बात अलग अलग सेंटेंस में रही, लेकिन जब तक मुंह में खाना नहीं जाएगा तब तक हम ये जरूर नहीं बता सकते कि यहाँ खाने का टेस्ट कैसा है।
तो टेस्ट की बात तो हो नहीं रही है यहाँ।
ये
अभी आप जब खाएंगे तब टेस्ट बताएंगे, तब आपका पेट भरेगा, वो अलग चीज़ है।
जी
लेकिन आपको भूख लगी है तो पकने तक तो इंतजार करना पड़ेगा ना,
जी जी सर, वही तो मैं कहना चाहता आप मेरे
और आपको और आपको ये जानकारी रखनी पड़ेगी ना कि खाना पक भी रहा है कि नहीं पक रहा है।
जी हम्म, सर मैं वही जी
अगर पक रहा है तो इंतजार करना पड़ेगा, नहीं पक रहा है तो फिर भाई उसके लिए आपको प्रयास करना पड़ेगा कि कैसे काम स्टार्ट हो, खाना पकना शुरू हो। तो जब पक रहा है, ऑलरेडी पकाया जा रहा है, तो अब आप जा करके उस पर लोगों को चिल्लाएंगे तो नहीं ना कि खाना क्यों नहीं पक रहा है, पकाइए, ऐसा नहीं कर सकते।
केसरी जी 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 जी
व्यक्ति घर में खाना पका रहा है उसको आप बस देख करके बैठ सकते हैं, इंतजार कर सकते हैं कि हाँ पक रहा है, आएगा। लेकिन आप उससे ये नहीं कह सकते नहीं खाना पकाओ पकाओ, सर पर खड़े होकर चिल्ला नहीं सकते।
जी
वैसे ही गवर्नमेंट जो है जब काम कर रही है, आप चिल्लाते रहिए, धरना करते रहिए और अन्य चीज़ें करते रहिए, उससे क्या फ़र्क पड़ेगा, वो तो अपना काम कर रहे हैं। अब आपको नहीं दिख रहा है तो ये आपकी कमी है, वो हर चीज़ दिखा दिखा कर तो करेगी नहीं।
जी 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 नहीं सर, मैंने
अब इसने बताया आपको, और ये भी नहीं पता है कि बीएड वाले कब शामिल हो सकते थे कब नहीं, कब बीएड वालों को मौका दिया गया आपको ये भी नहीं पता है।
नहीं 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 मालूम।
कोर्ट जजमेंट किस तरह से कराया गया, क्या क्या हुआ, आपको वो भी डिटेल नहीं पता है। तो जब आपको कुछ पता ही नहीं रहेगा तो आप कैसे कोई चीज़ लगेगा कि हो रहा है। आपके अनुसार तो तीन सरकारें आई गई।
क्या आप इस बात को नहीं मानते
किस चीज़ को
कि तीन सरकारें आई और गई?
आप तीन कैसे कह सकते हैं?
अभी तक तो इससे कह सकते हैं बीजे आप मायावती को कंफर्म मानते हैं कि ऐसा हुआ गया?
अभी हमने अभी हमने आपको इतना सब कुछ बताया है कि दो हज़ार सत्रह में मार्च में ये गवर्नमेंट आई थी, तीन महीने यानी कि जुलाई में सुप्रीम कोर्ट से जजमेंट आया है, और जजमेंट आने के ठीक एक महीना पहले आप चले जाइए एम एच आर डी के वेबसाइट पर, वहां जाकर के देख लीजिए आर टी एक्ट का जो है जो छूट का समय था पाँच साल, वो दस वर्ष किया गया, वो जजमेंट होने के ठीक एक महीने पहले किया गया है, जबकि वो छूट की छूट का समय दो हज़ार चौदह में ख़त्म हो गया था, लेकिन वो दो हज़ार सत्रह में यू पी में योगी सरकार आने के बाद ये काम किया गया है, और उसके कराने के एक महीने बाद जजमेंट कराया गया, और जजमेंट कराने के बाद जजमेंट में जो जो लिखा है वो वो चीज़ें हो रही हैं।
जी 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 जी।
जजमेंट में आप सिर्फ ये बता दीजिए कितने पॉइंट, कितना काम करने को कहा गया है, कितने पॉइंट हैं जजमेंट के अंदर, कोर्ट का जो जजमेंट आया है उसमें कितने पॉइंट हैं।
पच्चीस, जहाँ तक मैं समझता हूँ कोर्ट ने लिबर्टी दी हुई है पच्चीस जुलाई दो हज़ार सत्रह को जो।
हमने आपसे हमने आपसे ये नहीं पूछा क्या दी, हमने पूछा कितने पॉइंट हैं उसमें जजमेंट में, सिर्फ पॉइंट बताइए आप।
श्रीमान जी, ये डीपली जानकारी तो आप जैसे महानुभावों के द्वारा ही तो हमें प्राप्त होती है।
आपको आपको कुछ भी नहीं पता है। आप पहले एक ये चीज़ एक्सेप्ट कीजिए कि आप एकदम आपको नहीं पता है।
चलिए मैं एक्सेप्ट करता हूँ बिल्कुल।
जब आपको यही नहीं पता है कि उसमें क्या क्या कहा गया है गवर्नमेंट को तो, तो आप कैसे जान पाएंगे कि कोर्ट का जो ऑर्डर है वो गवर्नमेंट कर रही है कि नहीं कर रही है?
हम्म।
आपने तो कभी जजमेंट देखा ही नहीं, आपको पता ही नहीं उसमें क्या क्या करने को कहा गया है।
जी
आपने बस एक बात, आप तो बस वो इंसान हैं आप जैसे लोग कि किसी ने कह दिया भैया कौवा कान लेकर भाग गया, बस कौवे के पीछे भागे जा रहे हैं भागे जा रहे हैं भागे जा रहे हैं, लेकिन कान नहीं चेक करेंगे।
बिल्कुल, नहीं नहीं।
किसी ने कह दिया कि कोर्ट ने लिबर्टी दिया है, ये चीज लेकर बैठ गए हैं कि कोर्ट ने लिबर्टी दिया है लेकिन गवर्नमेंट नहीं कर रही है। आपने ये नहीं सोचा कभी कि कोर्ट का जज अनपढ़ तो होता नहीं है,
जी बिल्कुल।
उसने लिबर्टी क्यों लिखा भाई? सीधी सी बात है, करना है नहीं करना है, क्लियर उसने लिखा होता कि ये काम करो, या कहता कि ये चीज नहीं होगा, काम खत्म।
हम्म
छाछठ हजार पद भरवाए थे ना सुप्रीम कोर्ट ने,
हम्म। नहीं नहीं सर, पूरे बताइए बताइए।
बचे कितने पद? वन मिनट, बहत्तर हजार में छाछठ हजार पद कोर्ट ने जो भरवाए, तो क्या छह हजार जो बचे पद थे, क्या कोर्ट के लिए बहुत मुश्किल था वो छह हजार पद भरवा करके कह देना कि भैया कहानी खत्म, भर्ती हो गई, अपने अपने घर जाओ?
हम्म।
ये बहुत कठिन काम था सुप्रीम कोर्ट के लिए, नहीं ना?
बिल्कुल। हम्म, जी जी जी, सही बात है आपकी।
कभी कभी बैठ करके सोचा कीजिए कि हम उल्लू हैं लेकिन सुप्रीम कोर्ट का जज उल्लू नहीं है।
मैं
ये हर व्यक्ति को मान करके तब सोचना चाहिए कि हम गलत हो सकते हैं हंड्रेड परसेंट।
एक्सेप्ट एक्सेप्ट करते हैं इस बात को। एक सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं कर रहा हूँ। अगर यदि हम एक ए, सुप्रीम कोर्ट तो कहते हैं देश के लिए स्वतंत्र न्यायपालिका है, बहुत बड़े स्तर की बात हो रही है।
तो आपको आपको
अगर हम एक S D M S D M level की अगर हम बात करें जहाँ कोर्ट की शुरुआत होती है तहसीलदार स्तर से, वो भी उस पद पर बैठा हुआ है, तो वो कहीं ना कहीं हमसे काबिज है।
हम्म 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 बिल्कुल। तो लोगों को लोगों को इस बात को एक्सेप्ट करना चाहिए कि जो चलिए गवर्नमेंट में मान लीजिए अनपढ़ लोग भी आ जाते हैं, अंगूठा टेक लोग भी आ जाते हैं, उनको छोड़ देते हैं।
तो वो तो एक जी जी
ठीक है। लेकिन जो जज बैठा है, चाहे वो किसी लेवल का जज हो, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में हो या हाई कोर्ट में हो या सुप्रीम कोर्ट, वो कोई भी जजमेंट यूं ही नहीं लिखता है, ठीक है। उसके पीछे बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत बहस होता है, नियम कानून को देखते हुए तब सारी चीज़ें होती हैं। तो अगर आपको इतना पता है कि लिबर्टी दिया है, तो आपके दिमाग में ये सवाल कभी नहीं ठनका कि जज पागल था क्या कि जो लिबर्टी शब्द लिखा, वो सीधा लिखता ना कि हाँ ये भर्ती करो, या सीधा लिख देता ये भर्ती नहीं हो सकती, ये कहानी खत्म। आपने ये कभी विचार किया कि कोर्ट के जज को ये लिबर्टी लिखने का क्या मतलब होगा? वो इतना बड़ा पागल था क्या कि लिबर्टी लिख करके उल्लू बनाया? उल्लू तो बनाने बैठा नहीं है वो वहाँ। तो यही चीज़ है कि आपको उल्लू बनाया जा रहा है। लोग जो लिख रहे हैं फेसबुक पर और अन्य जगहों पर, ट्विटर पर, आप उन नेताओं के चक्कर में पड़े हैं, उनकी बातें सुन सुन करके आप उल्लू बन रहे हैं। वो बस एक चीज़ लिबर्टी दिए, लिबर्टी, अरे गधे हैं वो लोग। लिबर्टी का मतलब होता है कि भैया तुम्हारे सरकार के ऊपर है अब, क्योंकि ये लीगली सही नहीं है, ये लीगल तौर पर ये चीज़ नहीं हो सकता है। अगर इसको करना है, इसके लिए बहुत सारे पापड़ बेलने पड़ेंगे और वो कोर्ट के बस का नहीं है, वो गवर्नमेंट के बस का है। इसलिए कोर्ट ऑर्डर नहीं कर सकती कि आप इसको कीजिए। वो अब गवर्नमेंट को ही अगर वो चाहे तो करना, इसके लिए जो पापड़ बेलने हैं वो सारे पापड़ वो खुद बेले, इसलिए उन्होंने लिख दिया लिबर्टी।
जी
तो जब पापड़ सारे बेलने पड़ेंगे तो कौन सी गवर्नमेंट आएगी पिछली सरकार के जो है चीज़ों की जो खिचड़ी पकी हुई है उसमें चलेगी पापड़ बेल करके सारी चीज़ें करने, उनको उलझा करके करे या अपने तरीके से अपना रास्ता बना करके चीज़ों को करे। इतना तो कॉमन सेंस हर कोई लगा सकता है। तो सीधी सी बात है कि एक भर्ती आई थी दो हज़ार ग्यारह में बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस, जिसमें थोड़े विवाद थे, वो गया कोर्ट में, तो कोर्ट ने कहा कि इसमें ये ये समस्याएं जो हैं इनको आप दूर कीजिए।
जी जी
तब तक सत्ता पलट हो गई, आ गए अखिलेश यादव, और ये ऑस्ट्रेलिया से पढ़कर आया हुआ अनपढ़ जाहिल इंसान,
जी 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 <laughs>
एकदम हम सीधे बोलते हैं अनपढ़ जाहिल गवार या और भी बुरे बुरे शब्द जो आप दिमाग में आ सकते हो सब बोल लीजिए, ठीक है।
वो हम भी बोलते हैं, हम हम और हमारे हम और हमारे पिताजी दोनों यही लाइन बोलते हैं।
हाँ भाई सीधी बात है, जो नौकरी,
वो भी पोस्ट ग्रेजुएट है अपने टाइम के, तो वो भी यही बोलते हैं कि ये बिल्कुल अनपढ़, बिल्कुल गंवार और खुरपा मुख्यमंत्री और एक तानाशाह तानाशाह फरमान वाला मुख्यमंत्री गद्दी पर बैठा दिया।
अरे आप कहीं आप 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 इस बंदे आप इस बंदे का कोई प्रोग्राम कहीं भी हुआ हो, किसी टीवी प्रोग्राम में आया हो, किसी स्टेज पर बोला हो, इसकी सुन लीजिएगा। और हमें लगता है योगी जी तो बाबा जी हैं, हम्म साधु हैं, और वो कभी बोल रहे हो उनकी देख लीजिएगा।
जी
हम बोलने की स्टाइल की बात नहीं कर रहे हैं, जो बोलने का लैंग्वेज या टॉपिक पर पकड़ है उसकी बात हम कर रहे हैं, मुद्दे की बात। तो कभी सुन लीजिएगा।
जी
हम दोनों लोग की तुलना इसलिए किए हैं कि दोनों सी एम हैं, चाहे भूतपूर्व चाहे वर्तमान, नहीं तो तुलना करने के लिए और भी लोग हैं। खैर, तो वो व्यक्ति कोई भी पढ़ा लिखा इंसान होगा वो देखते ही समझ जाएगा कि ये सिर्फ उल्लू बनाने वाला मंच पर बोलता है और उल्लू बना नहीं रहा है, ये खुद ही अज्ञान है, इस कारण से इसके साथ खैर वो छोड़ते हैं।
जी
इन्होंने शिक्षा मित्रों का समायोजन किया, बीएड वालों को दरकिनार करके उलझा करके पाँच साल दौड़ाते रहे, इधर उधर किए नहीं। शिक्षा मित्रों के साथ भी इनको अकल नहीं आई कि क्या करें कैसे करें। इन्होंने सिर्फ अपना वोट देखा और अवैध समायोजन कर दिया, हर चीज़ जानते हुए। इनको रास्ता बनाने नहीं आया कि कैसे रास्ता तैयार करके उनका सही तरीके से किया जाए।
जी
इन्होंने देखा कोई जो है बस अवैध कर दो समायोजन, ये भाड़ में जाए, जिंदा रहें मरे, इनकी नौकरी रहे या जाए, कुल मिलाकर के ये जो है भेड़ चाल है इसका फायदा उठा लो। उन्होंने फायदा उठाया उसका और अपना काम किए, फिर वो निकल लिए। और आज के डेट में वो सीधे बोलते रहते हैं कि हमारी सरकार आएगी तो शिक्षा मित्रों के लिए करेगी, कैसे करेगी इसका कोई उनके पास जो है प्लान नहीं है, कोई प्लान नहीं है।
हम्म
पिछली बार अवैध किए थे, फिर आएंगे तो कुछ अवैध ही करेंगे और ज़िंदगी ऐसे बर्बाद करते रहेंगे। खैर हमारा मुद्दा वो नहीं है गवर्नमेंट के बारे में, हमारा मुद्दा है भर्ती। तो वर्तमान गवर्नमेंट जब आई है तो इनके सामने जो जो चीज़ें थी उसको इन्होंने हल कराते हुए आगे बढ़े हैं।
जी
पहला तो समस्या यही था, जो दो बड़े मुख्य मुद्दे थे वो ये था कि बीएड वाले प्राइमरी में आ ही नहीं सकते। दूसरा ये था कि tet ही एक्सपायर हो चुका है, ठीक है।
अच्छा।
तो ये मुद्दे हल करने थे। और जिस लिबर्टी की बात आप कर रहे हैं, तो एक भर्ती हो चुकी थी, सुप्रीम कोर्ट ने छियासठ हज़ार पद भरवा दिए थे, उसमें सिर्फ छः हज़ार पद बचे थे और वही जेन्युइन वो विज्ञापन था।
जी जी
वो तो संशोधन करने के लिए कहा गया तो अखिलेश यादव ने उल्टा सीधा करके उसको झूठी कोर्ट में दूसरा विज्ञापन साबित करना चाहा, लेकिन कोर्ट उल्लू नहीं है, उनको भी पता है कि नया विज्ञापन जारी करने के लिए क्या क्या फॉर्मेलिटीज होते हैं। और जब पूछा गया कोर्ट के अंदर कि आपने ये कब लिया, वो कब अप्रूवल लिया, केंद्र सरकार से आपने लेटर कब लिख करके अप्रूवल मांगा, कुछ भी नहीं दिखा पाए।
जी
कोई भी भर्ती निकालने से पहले केंद्र सरकार से अप्रूवल लेना पड़ता है, बहुत सारी फॉर्मेलिटीज पूरे करने होते हैं।
जी
कोई भी ऐसा एविडेंस ये नहीं दे पाए कोर्ट के अंदर कि ये नया विज्ञापन है, तो कोर्ट के अंदर प्रूव हो गया कि वही विज्ञापन है, सिर्फ एक ही विज्ञापन था, सिर्फ गुमराह किया जा रहा है।
जी
तो जब दूसरा विज्ञापन है नहीं तो दूसरे विज्ञापन पर भर्ती हो ही नहीं सकती। और कोर्ट उल्लू नहीं है कि अवैध भर्ती करवा देगी कि आज भर्ती हम करा दें फिर कल को जो है चीज़ें फिर उलझ जाएं।
जी
तो कोर्ट जान गई थी कि एक ही विज्ञापन था जिसको हमने छः हज़ार छाछठ हज़ार भरवा दिए, छः हज़ार खाली है। तो सुप्रीम कोर्ट ने जब ऑर्डर किया है उन्हें उसमें उन्होंने उन्नीस पॉइंट लिखे हैं और जो सबसे अंतिम उन्नीसवां पॉइंट है उसमें साफ साफ लिखा है कि जो बचे हुए छः हज़ार एक सौ सत्तर पद हैं वो भविष्य में गवर्नमेंट उस पर नया विज्ञापन जारी करे, उस पर स्पष्ट लिखा है।
जी
लेकिन इस ऐड पर बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस दो हज़ार बारह जो अखिलेश यादव का आप कह रहे हैं, इस पर कोर्ट ने सिर्फ लिबर्टी लिखा है, कोई ऑर्डर नहीं किया है क्या करना है।
जी
ठीक है, पहली बात तो ये लीगल नहीं है ये विज्ञापन, अखिलेश यादव ने कभी भी इसके लिए अप्रूवल नहीं लिया, इसलिए इस पर भर्ती नहीं हो सकती है। दूसरी बात, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है कि दो हज़ार बारह विज्ञापन का पैसा वापस किया जाए। आप जाकर के सारे कोर्ट ऑर्डर्स उठा करके केस के दौरान हुए उसमें पढ़ लीजिएगा, पहला अंतरिम आदेश, उसमें स्पष्ट लिखा है कि इस, इसका पैसा वापस किया जाए। कारण क्या है कि एक विज्ञापन पहले भरा जा चुका, उसी पर ये संशोधन था, दोबारा पैसा क्यों लिया गया, ये दूसरा विज्ञापन नहीं है। तो ये गवर्नमेंट आने के बाद पैसा वापस के लिए भी फॉर्म भरवा चुकी है। पैसा वापस महीने, दो महीने, चार महीने, जो भी इधर जब भर्ती शुरू हो जाएगी उसी के आसपास वो वापस कर देगी। तो दिमाग हम निकाल दीजिए कि दो हज़ार बारह विज्ञापन अखिलेश यादव का वो कभी जिंदा था, वो कभी अस्तित्व में आया ही नहीं।
जी।
जो चीज़ अस्तित्व में आया ही नहीं उस पर न सुप्रीम कोर्ट भर्ती करवा सकती थी, न ही ये गवर्नमेंट भर्ती करने वाली है। इस
वर्तमान गवर्नमेंट।
भाई जो चीज़ अस्तित्व में ही नहीं है, कभी था ही नहीं और न है, तो कैसे होगा?
हम्म जी।
असंभव है वो।
ठीक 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 ठीक।
तो जो लोग कह रहे हैं न्यू एड पर कुछ होगा, वो सिर्फ चूतिया बना रहे हैं सीधे सीधे शब्दों में।
जी जी
तो जो आगे होना है वो हम बताते रहते हैं, उस पर ध्यान दीजिए।
जी।
ये फालतू के फिजूल के कि न्यू एड होगा, चौबीस फरवरी होगा, बारह जीरो इक्यानवे होगा, छः हज़ार एक सौ सत्तर बचे पद पर होगा, ये सब चूतिया बनाते हैं। खाली लूट का तरीका है, नेतागिरी का तरीका है ये सब।
ये तो चमकाते हैं अपनी पैसा कमाने के लिए।
ये न्यू एड नहीं होगा, चौबीस फरवरी याची नहीं होगा, किसी को याची लाभ नहीं मिलेगा, ना ही बारह जीरो इक्यानवे होगा, ना ही छः हज़ार एक सौ सत्तर बचे पद पर आगे भर्ती होगी दो हज़ार ग्यारह वालों से।
हम्म।
ये सब कुछ नहीं होने वाला है।
जी
पुरानी चीज़ों में चाहे वो बी टी सी की भर्ती ले लीजिए, बारह हज़ार चार सौ साठ, सोलह हज़ार चार सौ अड़तालीस, वो भी जो रुक गया है वो भी अब नहीं होगा। जितनी भी भर्तियाँ, यानी कि दो हज़ार सत्रह के पहले जितने पुराने पेंडिंग भर्तियाँ थी, जो जहाँ रुक गए या रुके हुए हैं आज भी, वो वहीं ख़त्म उसकी कहानी। अब गवर्नमेंट उनको नहीं कंप्लीट करेगी, गवर्नमेंट अपने तरीके से नई शिक्षा नीति के तहत भर्ती करने जा रही है, वो वहाँ से करेगी। पुराने ये फाइल जब ये फाइल सारे जब भर्ती ये कर लेगी नई शिक्षा नीति वाले, वो अपने आप बंद हो जाएंगे, उसकी कहानी वैसे ख़त्म हो चुकी है। तो दिमाग से हर किसी को निकाल देना चाहिए, चाहे वो बी टी सी वाला हो बारह हज़ार चार सौ साठ वाला, या सोलह हज़ार चार सौ अड़तालीस वाला, या बहत्तर आठ सौ पच्चीस न्यू एड वाले, या चौबीस फरवरी याची वाले, या बारह जीरो इक्यानवे वाले, या छः हज़ार एक सौ सत्तर बच्चे पद वाले, या अन्य कोई भी पुराना मुद्दा किसी का है, तो उसको दिमाग से वो कूड़ा निकाल करके आगे देखना चाहिए कि आगे जो गवर्नमेंट कर रही है, तो गवर्नमेंट जो है दो हज़ार सत्रह से आने के बाद जजमेंट करा करके स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ चुकी है। ठीक है,
जी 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 समझ रहा हूँ।
जो आगे बढ़ चुकी है, जो कोर्ट ऑर्डर में लिखा है, जो गवर्नमेंट कर रही है, वो देखिए, न कि आप एक जो है कोई पॉइंट पकड़ करके बस बैठ जाइए और उसी को बस नहीं हम यही।
तो ओके, पुनीत पुनीत जी, जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है वो सरकार को इस पक्ष में है कि सरकार चाहे तो भर्ती कर सकती है, चाहे तो भर्ती ना करे, ऐसा है या?
हाँ हम्म नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है।
जी
उसमें उसको आप जब समझेंगे स्पष्ट है कि इस पर भर्ती नहीं हो सकती है, सीधा सीधा मतलब
जी जी
सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर का सीधा सीधा मतलब है कि इस पर भर्ती नहीं हो सकती है। हाँ, लिबर्टी इसलिए लिखा गया है कि भर्ती तो नहीं हो सकती है, लेकिन इनके साथ अन्याय हुआ है, वो न्याय करना है तो गवर्नमेंट इनके लिए विकल्प बना करके चीज़ों को हैंडल करे, ठीक है। उस लिबर्टी का सीधा सीधा मतलब ये है।
जी।
तो वो ऑर्डर, उसमें और अन्य जो चीज़ें लिखी हैं आप कभी ऑर्डर लेकर पढ़ लीजिएगा। उन्नीस पॉइंट हैं, उन्नीस में से उन्नीस सौ पॉइंट गवर्नमेंट लगभग लगभग कर चुकी है, सिर्फ नियुक्ति देने वाली बात रह गई है। तो नियुक्ति उस विज्ञापन पर नहीं होगा, न ही दो हज़ार ग्यारह विज्ञापन में अब कुछ होने वाला है, न ही दो हज़ार बारह विज्ञापन में कुछ होने वाला है। सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट लिखा है ऑर्डर में कि जो अंदर वो अंदर, जो बाहर है मैंने उसके लिए रास्ता बनवा दिया है, गवर्नमेंट करेगी। और जो कुछ गवर्नमेंट कर रही है उसका पूरा रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट के पास जा रहा है, सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देश में हर चीज़ हो रहा है।
अच्छा, जो राज्य सरकारें हमारे लिए प्रयासरत है, जो कार्य किया जा रहा है राज्य सरकार के द्वारा, वो सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में भी है कि ये सब कुछ चल रहा है।
हम्म सुप्रीम कोर्ट का जज हमने पहले ही कहा उल्लू नहीं होता है, वो ऑर्डर करने के बाद भूल नहीं जाता है।
हम्म।
उन्होंने ऑर्डर किया है तो उनको पता है हमने क्या ऑर्डर किया है और उसमें क्या चल रहा है। आज आप कोई मुद्दा लेकर के सुप्रीम कोर्ट जाइए, वो खारिज हो जाएगा। इसके पहले सैकड़ों लोग गए हैं उल्लू बनाने के लिए, सब खारिज हुआ है।
गई भी है।
तो जब कोर्ट जान रही हमने क्या ऑर्डर किया है, जब कोर्ट के पास रिपोर्ट बराबर जा रहा है कि आगे कितना प्रोग्रेस हो चुका है, तो वो क्यों फालतू में आपका नया केस एक्सेप्ट करके चीज़ों को उलझाएगी।
जी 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 जी।
ठीक है, तो लेटेस्ट जानकारी रखिए और फालतू की इन चीज़ों में ना उलझिए, लुटेरों से दूर रहिए। वो फालतू का कहेंगे न्यू ऐड होगा चौबीस फरवरी का, फालतू बातें करते हैं।
तो तो मैं अगर मैं अगर मैं ये कहूँ कि चौबीस फरवरी या यासी लाख या दो हज़ार ग्यारह ये या फिर बारह हज़ार इक्यानवे जैसे कि आपने बताया, तो ये सब बेबुनियाद बेढंगी बातें जिनका कोई अस्तित्व नहीं रहा समाज में, है ना?
अब आज की डेट में कोई अस्तित्व नहीं है, दो हज़ार ग्यारह कहीं मायने नहीं रखता है। आज की डेट में बस सीधा सा है कि नई शिक्षा नीति आ चुकी है, जो पद खाली है गवर्नमेंट भरवाने जा रही है TET पास से, उनके लिए दो हज़ार ग्यारह कोई मुद्दा नहीं है, वो लेने जा रहे हैं सभी TET पास को, पद काफ़ी हैं।
हम्म।
दो हज़ार अठारह तक का लेने का उनका प्लान है, लेकिन पहले चरण में दो हज़ार सत्रह तक लेने जा रहे हैं। दो हज़ार ग्यारह से दो हज़ार सत्रह तक, चाहे बीएड हो, बीटीसी हो, डीएलएड हो, जो भी TET पास है वो सबको लेने जा रहे हैं। और दो हज़ार ग्यारह यानी दो हज़ार दस के पहले जितने लोग विशेष बीटीसी वगैरह हैं, TET पास नहीं हैं, उनको बिना TET के ही किया जाएगा, क्योंकि पहले TET नहीं होता था।
जी।
तो अप्रोक्सली कैंडिडेट कितने होंगे टोटल अब तक दो हज़ार सत्रह तक, कुछ जानकारी हो इस बारे में?
सन दो हज़ार से लेके दो हज़ार दस के बीच में पाँच से दस हज़ार हैं जो कोर्ट कचहरी में उलझे पड़े हैं।
ये तो बहुत कम है। चलो वो तो पहले की हो गई।
ठीक, बीएड tet दो हज़ार ग्यारह वाले लाख सवा लाख हैं
जी।
और दो हज़ार ग्यारह के बाद बीएड वाले किसी भर्ती में नहीं आ सकते थे, न tet दे सकते थे। दो हज़ार तेरह में टीईटी परीक्षा नहीं हुआ है, दो हज़ार बारह में, दो हज़ार तेरह से टीईटी होना शुरू हुआ है, बीटीसी वालों ने दिया है और बीच बीच में भर्ती आती गई हैं, भर्ती होता गया है बीटीसी वालों का। दो हज़ार सत्रह में अड़सठ हज़ार पाँच सौ आई है, जिसमें कि tet पास शिक्षा मित्र, TET pass B T C, TET pass D El Ed सबने आवेदन किया। एक लाख आठ हज़ार लोगों ने आवेदन किया, जिसमें से छियालीस हज़ार लोगों को नौकरी मिली है। बच गए करीब करीब पचास साठ हज़ार, पचास साठ हज़ार ये हैं, एक लाख सवा लाख दो हज़ार ग्यारह वाले हैं और पीछे के पाँच दस हज़ार हैं। टोटल संख्या हो गया लगभग पौने दो लाख।
दो हज़ार सत्रह तक के लिए।
हाँ, और गवर्नमेंट दो लाख सत्रह हज़ार का डिक्लेयर कर चुकी है, भर्ती होने जा रहा है, पूरे भारत की लिस्ट जारी हो चुकी है। आपने अगर नहीं देखा है तो ग्रुप में सैकड़ों बार दे चुके हैं, आप सोए रहते हैं, आप नहीं देख पाए होंगे, फिर से देख लीजिएगा कभी देंगे तो।
नहीं नहीं, आप ऐसा मत बोलिएगा पुनीत जी, मैं सोया रहता हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं सोया रहता हूँ। यदि मैं सोया रहता तो मैं कंटिन्यू मैसेज करके आपको वार्तालाप ना करने का प्रयास कर रहा होता।
पूरे भारत की पूरे भारत पूरे भारत की लिस्ट जारी हुई है, बारह लाख पदों पर भर्ती, बारह तेरह लाख पदों पर भर्ती होने जा रही है।
पुनीत जी, मैं हर बार आपको मैसेज। जी जी
सबसे अधिक पद किस राज्य में है बताइए?
जी। रिक्त पद या जो जहाँ देने जा रही है वो पद?
सबसे ज़्यादा रिक्त पद किस राज्य में है?
बिहार।
कितने हैं?
बिहार में सबसे ज़्यादा रिक्त पद है I think, मुझे जो मैंने पढ़ा था, आ, मेरी प्रॉपर वे में तो मुझे याद नहीं है, दो लाख कुछ हजार है।
दो लाख पचहत्तर हज़ार। चलिए कम से कम इतना तो आपको है पता। तो बिहार में दो लाख पचहत्तर हज़ार, यूपी में दो लाख सत्रह हज़ार भरने के लिए ये पद तैयार किए गए हैं।
उसके बाद यूपी में है।
ये नहीं कि खाली है इतने, खाली तो और ज़्यादा है, इसके डबल ट्रिपल खाली हैं।
जी जी जी।
ये तत्काल भरने के लिए राज्यों को प्रस्ताव भेजा गया है और वो प्रस्ताव जिस दिन मोहर लगा के केंद्र सरकार घोषणा कर देगी उस दिन से आगे सारा काम होने लगेगा।
आ,
ठीक है, तो उत्तराखंड में, बिहार में और अन्य जगहों पर क्रमशः उस तरफ बढ़ रहे हैं। यूपी में भी उसी तरफ बढ़ने जा रहे हैं। महीने दो महीने तीन महीने के अंदर घोषणा हो जाएगी।
यानी कि हम बिल्कुल बेचिंत हो जाएं कि हमारी जो नियुक्ति है ग्यारह वालों को सरकार बिल्कुल निस्वार्थ निसंदेह देने जा रही है।
कोई एहसान करने जा रही है?
सर माइंड ना माइंड अगर ना माइंड ना करो मेरी बातों को, तो अगर ये काम हो जाए और हमें ये भी मानना पड़े कि वो एहसान कर रही है।
आप मानिए, हम मानेंगे। हम तो कहेंगे बीजेपी ने कोई एहसान नहीं किया। हम जो कि बीजेपी सपोर्ट करते हैं, सपोर्टर हैं, हम फिर भी कह रहे हैं बीजेपी कोई एहसान नहीं कर रही है।
सर, सर
जो हमारा हक था वो हमें हक दे रही है बस। हमारा पिछली सरकारों ने हमारे साथ जो है गल गलत किया है, हम उसको भी खुलकर बोलते हैं।
पुनीत जी, हम भी
हाँ, ये सरकार चूंकि कर रही है इसलिए थोड़ा सा भाई इनके प्रति जो है अच्छी भावना रहेगी।
पुनीत जी आप मुझ जी जी
हाँ, पिछली सरकारों ने नहीं किया, ये कर रहे हैं।
ठीक है।
जी जी, नहीं मैं समझ रहा हूँ। और आप बीजेपी सपोर्टर हैं, हम भी ब्राह्मण हैं, हिंदू हैं, शर्मा मेरा मेरा टाइटल शर्मा है।
हम्म
और हमारे यहाँ बुलंदशहर सदर विधानसभा क्षेत्र से बीजेपी के प्रत्याशी कैंडिडेट हैं। सिकंदराबाद हमारी विधानसभा लगती है, वहाँ से विधायक जी हैं श्रीमती विमला सोलंकी।
हम्म
तो सात विधायक हैं, सातों विधायक जनपद बुलंदशहर में वर्तमान में क्या बोलते हैं आपका बीजेपी की ही है।
हम्म हम्म
और अब जिलाध्यक्ष भी बीजेपी के बन गए श्रीमती अंशुल तेवतिया।
हम्म
गुलाबठी आपने सुना हो, गुलाबठी से की रहने वाली है, इनका अपना काफ़ी बड़ा हॉस्पिटल है।
हम्म
तो अब फिलहाल वो कल परसों रिसेंटली जो इलेक्शन हुए हैं इसमें ये चुनी गई हैं सर्वसम्मति से, माननीय जिलाधिकारी महोदय के आदेश से।
हम्म हम्म।
और अब कुल मिलाकर के मेरे जो कहने का तात्पर्य था, मकसद था, वो सिर्फ यही था कि कसदन अब से पहले की सरकारों ने ये ऐसा करने का प्रयास नहीं किया, शिक्षा मित्र को उलझाए रखा, उनको उलझाए रखो, हमें उनसे कोई मतलब नहीं, उनको लगाओ तो भी हमें कोई नुकसान।
अब आप सोच लीजिए कि जब कोर्ट में मुद्दा चल रहा था शिक्षा मित्र का, और जब हाई कोर्ट ने पूछा था कि भाई जब आपको केंद्र से अप्रूवल नहीं था और ये शिक्षा मित्र जो है आपके सहायक सिर्फ जो है सेवक हैं, ये शिक्षक नहीं है, फिर कैसे आपने इनका समायोजन कर दिया?
हाँ जी
तो उनके वकील को, जो गवर्नमेंट का वकील था, गवर्नमेंट का पक्ष रखने वाला, वो सीधे कहता है सर हमें नहीं पता।
जी
अब गवर्नमेंट का वकील शिक्षा मित्र का केस लड़ रहा है, उन्हीं का पक्ष रख रहा है, उसके बाद कह रहा है सर हमें नहीं पता।
जी तो मैंने भी सुना था। हम्म हम्म
तो वो नहीं पता, वो पागल थोड़े, वो अधिकारी और वकील अपने गले थोड़े हर चीज डालेंगे, वो थोड़े ही जज का सुनने जाएंगे गाली। हम्म वहाँ गाली नहीं मिलेगी लेकिन फिर भी फटकार तो मिलेगा ना, वो क्यों सुनने जाएगा भाई?
जी
सीधी बात हमें नहीं पता है, गवर्नमेंट ने कि आप जाइए, आप गवर्नमेंट को आदेश करिए जेल में डालने का, आपको जो करना हो। तो ऐसी गवर्नमेंट है वो पिछली सरकारें कि जो खुद जो है मरने के लिए छोड़ दिया जिसका किया, और वो लोग आज भी उनकी पूजा करते हैं।
हम्म हम्म ऐसा ही है, ऐसा ही है।
है।
ये तो खैर हम सम, ऐसा तो खैर हम समझते हैं केसरी जी, लेकिन कहीं ना कहीं हम लोग तनाव इतना मान चुके हैं, फर्स्ट एड इतना मान चुके हैं कि यदि हमारे आंखों के सामने भी पानी है तो भी हमें वो फटा हुआ दूध दिखाई देगा। मतलब हमें सब कुछ होता हुआ महसूस हो रहा है कहीं ना कहीं। आ, हो सकता है, हो सकता है नहीं, ऐसा ही है कि हमें हर बिंदु पर नॉलेज नहीं रहती है।
हम्म
आप किसी महानुभाव के द्वारा द्वारा जनपद बुलंदशहर में अगर आप जानते हो, एक मित्र है हमारे प्रवीण कुमार, जानते हैं आप?
क्या नाम है?
प्रवीण प्रवीण कुमार, प्रवीण चौधरी।
होंगे, हो सकता है, हमें याद नहीं है।
हाँ, तो वही एक कैसे क्या वो बुलंदशहर के रहने वाले हैं। बुलंदशहर में एक तहसील पड़ती है शिकारपुर, शायद आपने सुना हो क्योंकि शिकारपुर फेमस है पूरे हिंदुस्तान में।
हम्म हम्म हम्म
हम्म तो वहाँ किसी वो बिलोंग करते हैं, विलेजर हैं, गाँव ग्रामीण एक ग्रामवासी हैं।
हम्म
तो मेरी उनसे वार्तालाप होती रहती है, जो भी अपडेटिंग वगैरह है वही मुझे शख्स देते रहते हैं। घर पर भी दो तीन बार आ चुके हैं और उनके मैं पैसे कलेक्ट भी करवाया हूँ काफ़ी लोगों के, आ, कम से कम दस बारह लोगों के पैसे कलेक्ट करा करके कितनी बार दिया हूँ।
हम्म। तो, तो अभी अभी वो क्या कहते हैं, उनका क्या कहना है?
उनका कहना यही है, वो शुरू से लेकर के आ, आज तक आ, वही एक ऐसा आदमी है, इस मतलब मैं जो बातें करता हूँ वो यही बोलते हैं कि कोई मतलब मुझे काफ़ी बातें होती हैं मेरी उनसे, तो उन्होंने ये बोला था रिसेंटली फाइव डेज एगो मेरी बातें हुई थी कि सरकार बहुत ही जल्द बहुत बड़े स्तर पर दो हज़ार ग्यारह according to according to Supreme Court rule regulation पच्चीस जुलाई दो हज़ार सत्रह के हिसाब से बहुत जल्द बड़े स्तर पर नियुक्ति देने जा रही है, जो कि कंफर्म है। और वो इस बात को अब से नहीं पिछले कई साल से बोलते आ रहे हैं कि आर टी ई एक्ट लागू होगा, संपूर्ण भारतवर्ष में होगा और उसके बाद नौकरी हमें अवश्य मिलेगी। जो दो हज़ार ग्यारह वाले अभ्यर्थी tet उत्तीर्ण हैं, चाहे वो सिंगल पर
तो जिनकी आप बात कर रहे हैं, जिनकी बात आप कर रहे हैं, हम हंड्रेड परसेंट श्योर हैं कि वो जो भी कहते हैं वो ज़रूर मेरे वीडियोज देखते होंगे, मेरे पोस्ट पढ़ते होंगे, वो कह रहे हैं।
जी
अदरवाइज वो ये ना कहते कि आर टी एक्ट लागू होगा। आर टी एक्ट दो हज़ार नौ में लागू हो चुका है, नई शिक्षा नीति दो हज़ार बीस में लागू हो चुका है। और वो आपको बात बताया उसमें वो तर्क दे, वो तर्क सहित नहीं बताते आपको कि कैसे क्या, बस वो कहते हैं कि ये होगा।
नहीं, मैंने मेरी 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 मैं जी जी बताइए। नहीं नहीं नहीं, वो इतना नॉलेजेबल पर्सन है, मैं आपको बताऊं, मैं उनसे बोलता भी हूँ कि तुम्हारी विचार और केसरी साहब का विचार सिमिलरिटी अप्रोक्सीमेटली अच्छी रहती है कि वो फिर वो ये कहते हैं कि हाँ केसरी और मेरी बातों में सिर्फ इतना अंतर है कि केवल कि हम दो व्यक्ति बातें कर रहे हैं, बाकी केसरी का भी उनका जो कहना है विचार, जो उस व्यक्ति का जो कहना है आपके लिए, वो कहता है कि मेरे जो बातें हैं मैं केसरी को बिल्कुल नहीं जानता, मेरी कभी फ़ोन पर बातें नहीं हुई, ना मैं उस टीम का सदस्य रहा हूँ कभी, ना मैं उस आदमी से परिचित हूँ। लेकिन हाँ, जो आदमी बोलता है, जो उस आदमी कर रहा है, जो विचार है, जिस तरीके की सुनने में आता है, जो कहानी है, प्रारूप है, और जो रूल रेगुलेशन के अकॉर्डिंग वो बात करते हैं, वही रूल रेगुलेशन मेरा होता है। बस थोड़ा सा अंतर रहता है कि जैसे कि मैं ये कह रहा हूँ कि गवर्नमेंट पहली बार में दो हज़ार ग्यारह को अपॉइंटमेंट देने जा रही है, लेकिन केसरी भाई का कहना यह है कि गवर्नमेंट पहली बार में दो हज़ार ग्यारह से सत्रह या अठारह तक करने जा रही है, जबकि मेरा कहना यह है कि पच्चीस जुलाई दो हज़ार सत्रह का ऑर्डर जो हुआ है, वहाँ पच्चीस जुलाई दो हज़ार सत्रह का जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर हुआ है, वहां तक जितने भी कैंडिडेट आ रहे हैं सरकार करने जा रही है।
हम से हम्म
यही बात केसरी जी घुमा कर, मतलब हम दोनों की बात में केवल एक ट्विस्ट है, घूम रहे
कुल मिलाकर हम आपकी बात तो समझ गए वो क्या कहते हैं, लेकिन हम फिर से अपनी बात रिपीट कर रहे हैं। वो जो भी व्यक्ति हैं उनकी अपनी जो भी सोच है, लेकिन वो जो कुछ कह रहे हैं वो हंड्रेड परसेंट हम गारंटी से कह रहे हैं, वो कहीं ना कहीं मेरे किसी ग्रुप में जुड़े हों या मेरी वीडियो देखते हों या जो भी, वो उन सारी चीज़ों के आधार पर मिक्स करके अपनी बात कहते हैं।
जी। मैंने ये भी पूछने का प्रयास भी किया था उनसे कि तुम उनके टच में हो किसी न किसी माध्यम से, किसी न किसी स्तर से।
प्रवीण नाम के बहुत सारे बहुत सारे लोग हमारे साथ जुड़े हैं। हमें जहाँ तक लग रहा है संभवतः इनसे मेरी बात हुई है, चाहे व्हाट्सएप पे हुई हो या जैसे भी, हमें जहाँ तक याद आ रहा है इनसे मेरी बात हुई है।
हम्म
चलिए, और
मुझे नंबर भी उनका मुझे उनका नंबर भी मुझे जबानी याद है।
अरे अभी आज या कल किसी ने एक बंदे ने पोस्ट डाला है, आप वो पोस्ट पढ़ी, ज़्यादा नहीं है, दस लाइन का है, उसमें जब आप पढ़ेंगे उसमें सारी बातें वही लिखी हैं जो हम बताते हैं कि गवर्नमेंट ये करने जा रही है दो हज़ार ग्यारह से दो हज़ार सत्रह तक केंद्र जो है सत्तर परसेंट देता है, तीस परसेंट राज्य देती है, दुनिया भर की चीज़ जो हम बताते रहते हैं उसने दस पंद्रह लाइन में लिखा है, वही सारी चीज़ें लिख करके वो शेयर किए कर रहा है पोस्ट।
कि
तो वही चीज़ें हैं, मेरी बातें जिसको समझ में आ जाती हैं वो लोग लिखना शुरू कर देते हैं, कहना शुरू कर देते हैं।
नहीं, केवल मैं समझ रहा हूँ आपकी बात केसरी जी, केवल एक ये इस लड़के ने काम किया था अमित सिंह के साथ भी मिल करके, ये हिमांशु राणा से भी परिचित अच्छे तरीके से, लेकिन हिमांशु राणा को हिमांशु राणा के साथ था ये, लेकिन हिमांशु राणा के साथ ग्रुप में एक्टिव मतलब इसने काफ़ी जनपद बुलंदशहर के लिए इस व्यक्ति ने बड़ी ईमानदारी के साथ काम किया। जो पैसा
कोई ईमानदारी से किसी ने काम नहीं किया।
हिमांशु की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, प्रवीण की बात कर रहा हूँ।
हम हिमांशु की भी बात कर रहे हैं, हम प्रवीण की भी बात कर रहे हैं, आप जिसका नाम ले रहे हैं हम सबकी बात कर रहे हैं। किसी ने कोई ईमानदारी से काम नहीं किया। हम तो व्यक्तिगत किसी को नहीं जानते, लेकिन हम दावे से कह रहे हैं किसी ने कभी ईमानदारी से काम नहीं किया। न हिमांशु राणा ने किया, न मयंक तिवारी ने किया, न प्रवीण ने किया, न रविंद्र दादरी ने किया, न आप जिसका नाम ले लीजिए किसी ने किया, किसी ने नहीं किया। अगर किसी लोगों ने अगर ईमानदारी से लड़ा होता तो बहुत पहले नौकरी सबको मिल चुकी होती, लेकिन किसी ने ईमानदारी से नहीं लड़ा।
नहीं अगर
हिमांशु राणा को जब मौका मिला, उनको ऑफर दिया गया नौकरी का, तो वो फटाक से जो है नौकरी लेकर निकल लिए। केस से अब उनको कोई मतलब नहीं। कपिल देव यादव न्यू एड की लड़ाई लड़ रहे थे, उनको ऑफर मिला नौकरी का, वो केस छोड़कर निकल लिए। रविंद्र दादरी कुछ दिन उछल कूद किए, पैसा लूट किए, पैसा लूट करके जाकर के मार्बल का शोरूम खोलकर निकल लिए। और बताइए किसी का नाम, आप प्रवीण की बात कर रहे हैं, हम दावे से कह रहे हैं प्रवीण जी को ले जा करके जिस भगवान को वो मानते होंगे उनके ऊपर हाथ रखवा करके मंदिर में उनसे कह दीजिएगा कि कसम खाएं कि जो है उन्होंने कभी जो है एक रुपया नहीं बेरोजगारों का खाया है, वो नहीं खाएंगे कसम। कह दीजिएगा अपने बच्चे के सर पर हाथ रख के कसम खा लें, वो भी लूटे होंगे, हंड्रेड परसेंट लूटे होंगे।
प्रवीण प्रवीण जी से मैं मतलब प्रवीण की बात कर रहे हैं आप?
हम कह रहे हैं किसी को हम व्यक्तिगत नहीं जानते हैं, और हम प्रवीण के लिए भी ये बोल रहे हैं कि आप मंदिर में हाथ रखवा लीजिएगा भगवान पर, या कह दीजिएगा अपने बच्चे के सर पर हाथ रख करके बोल दें कि उन्होंने बेरोजगारों का एक रुपया कभी जो है हजम नहीं किया है, कह दें।
अगर कोई बंदा कोर्ट कचहरी किया है, पैसा वैसा कलेक्शन किया है, याची वाची बनाया है, कुछ भी किया है, धरना वरना किया है, हंड्रेड परसेंट वो लुटेरा रहा है।
नहीं नहीं वैसा
अगर वो आगे नेतृत्व किया है तो हंड्रेड परसेंट वो लुटेरा है।
नहीं उस नहीं, मैं आपको बताऊं पुनीत केसरी जी, इस प्रवीण कुमार जी ने जनपद बुलंदशहर का निर्वहन तो किया है और इन्होंने चंदा भी कलेक्ट किया है काफी हद तक, और ये आगे भी रहे हैं, हमने भी करवाया है इनके साथ मिलकर के, इनके स्तर पर इनको दिया है।
हाँ, तो अगर चंदा जिसने कलेक्ट किया वो लु-
लेकिन जहाँ तक कि अगर बात आती है उसकी कि भाई कसम खिलाने वाली या फोर ट्वेंटी वाली, मैं इस आदमी के टच में हूँ और ये आदमी, इस शख्स ने कभी भी, हम जब भी मैं इस आदमी से बातें करता हूँ ये मुझसे बातें करता है प्रवीण कुमार, और हमेशा मेरे मेरे बारे में जो भी मेरे भाई से बातें होती है, जो भी अपडेटिंग होती है बिल्कुल ले, लेटेस्ट, ये हमेशा से दो हज़ार ग्यारह के बाद से कहता आ रहा है कि नौकरी हर हाल में मिलेगी, हर कीमत पर मिलेगी, हर स्थिति में मिलेगी।
भाई
और आज भी मैं जावेद से बात करता हूँ तो भी इस व्यक्ति का यही कहना होता है, अमिताभ बेफिक्र रहो, बेचिंत रहो, नौकरी मिलने की मिलने जा रही है।
हमने आपको, हमारा आपसे इस पर कोई बहस नहीं है, हमने आपको स्पष्ट कर दिया। अगर कोई कह रहा है तो कंफर्म है कि वो मेरी बातें कहीं ना कहीं से जान रहा है, उसके बेस पर करा, नहीं तो वो अपने फिर आधार बताता कि किस आधार पर होगा।
जी जी
उनका कोई आधार, अभी आपने जो कुछ बताया है वो मैक्सिमम चीज़ें जो हमारी बातें रिपीट हैं। और दूसरी बात, हमने आपसे कहा कोई भी याची बनाया है, नेतृत्व किया है, कुछ भी, आप उसके बारे में कह रहे हैं कि नहीं बिल्कुल शरीफ रहा है।
जी
हम कह रहे हैं जितने लोग आए हंड्रेड परसेंट लोग शरीफ नहीं थे, सारे के सारे लोगों ने हड़पा है पैसा, बेरोजगारों से लूट कर खाया है।
जी
चाहे वो कितना भी शरीफ अपने आप को बन ले, लेकिन उसने पैसा खाया ही खाया है।
नहीं एक मिनट केसरी जी, अगर जैसे कि अगर मैं हिमांशु राणा से बात करता हूँ उसके फ़ोन पर अब कि भाई क्या दो हज़ार ग्यारह का सिलेक्शन होने जा रहा है, नहीं होगा, ठीक है ना, ये कहेगा ना वो आदमी।
हम्म वो कहे वो कहेगा कुछ नहीं होगा। हम्म
अगर मयंक मयंक एटा से हम लोग बात करते हैं तिवारी से, तो वो भी ये बोलेगा कि नहीं होगा I think.
हाँ, वो भी यही कहता ही है।
और जितन जित, जितेंद्र सिंह सेंगर फतेहपुर से बात करते हैं तो वो भी ये कहेगा नहीं होगा।
हाँ हाँ, सब पैसा लूटने आए थे, लूट लिए, और जो लाभ लेना था कोई नौकरी ले लिया, कोई लूट कर पैसा अपना मतलब साध लिया, तो अब उनके हिसाब से कहीं कुछ नहीं है।
हाँ, अगर मैं इस आदमी से बातें करता हूँ प्रवीण कुमार से, तो शुरू से ये कहता आ रहा है ये शख्स कि हर हाल में हर कीमत पर नौकरी मिलेगी, हर कंडीशन में मिलेगी। tet अभ्यर्थी दो हज़ार ग्यारह, not a single person, कोई भी सिंगल आदमी खाली नहीं जाएगा, हर कीमत पर नौकरी पाएगा।
भाई हम आपकी बात से एग्री हो गए कि ये कहते होंगे, और हमने ये भी कहा कि ये कहते हैं तो एक सौ एक परसेंट हम दावे से कह रहे हैं, ये मेरी बातें जोड़ करके अपनी बातें रखते हैं।
जी
हम इनको गलत नहीं कह रहे हैं कि इनकी बात गलत है, हम ये कह रहे हैं कि वो हंड्रेड परसेंट मेरे कहीं लिंक में या वीडियो देखते हों या पोस्ट पढ़ते हों, जो भी, खैर हमें उससे कोई मतलब नहीं वो क्या करते हैं, लेकिन हमने बता दिया कि वो जो भी लोग लिख रहे हैं वो कंटिन्यू हमारे टच में होंगे, चाहे हमसे डायरेक्ट बात होती हो या ना होती हो।
ये मैं कह नहीं ये मैं कह नहीं सकता
खैर मुद्दा वो नहीं है, मुद्दा आपको हमने समझा दिया, जो भी चीज़ें थी गवर्नमेंट जो कर रही है, अब आप बस इंतज़ार कीजिए, बाकी चीज़ों को भूल जाइए कौन क्या कहता है, ठीक है।
जी। चलिए, तो कह, कहने का मतलब केसरी जी यह है कि आने वाले महीने, दो महीने, तीन महीने में इलेक्शन से पहले पहले इलेक्शन से पहले पहले अपन अपन लोग को, आप लोग को सबको नियुक्ति मिल जाएगी बतौर शिक्षक।
हाँ, ग्रुप में आप बराबर हैं, सब कुछ दिया जा रहा है, पढ़ रहे हैं। हमने बताया प्री प्राइमरी स्टार्ट हो चुका है और आंगनबाड़ी को कन्वर्ट किया गया, दस हज़ार स्कूलों को बजट जारी कर दिया गया है प्री प्राइमरी के लिए। इसके बाद महीने दो महीने के अंदर शिक्षा मित्र का शुरू हो जाएगा समायोजन, उसके बाद ही होगा।
जी।
ठीक है, चलिए काफ़ी लम, काफ़ी लंबी बात हो गई है, हमें लगता है काफ़ी आंसर मिल गए होंगे आपको।
नहीं नहीं भरत जी, जी जी तो जी एक तो सवाल और है, यदि आप देना चाहो तो बड़ा अच्छा लगेगा। तो मैं एक दो मिनट का रोड दे देना माफी के साथ।
हम्म हम्म हम्म
मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जो आप कह रहे हैं वो बात ठीक है, मैं उस पर मैं उसे एक्सेप्ट करता हूँ, समझने का प्रयास भी करता हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं ये धरातल पे हमें दिखे तो सही जो यकीन हो, या हम बिल्कुल ही।
आपको आपको कब यकीन हुआ कि कश्मीर से तीन सौ सत्तर हट गया?
जी बताइए।
कब यकीन हुआ? कब दिखना हुआ था और कब यकीन हुआ?
<laughs> नहीं, अब उसके उसके लिए आप ये कहोगे कि आप कश्मीर गए हो दस तीन सत्तर हटने के बाद, तो मैं कहूँगा नहीं गया हूँ।
ना, हम ये कह रहे हैं कि आपको या अन्य किसी को या पूरे भारत को कब यकीन हो गया कि धारा तीन सौ सत्तर हट चुका है? और
ये यकीन जब हो गया जब हमने लाइव लाइव टेलीकास्टिंग सुनी, प्रधानमंत्री जी के अभिभाषण सुने और अखबार के माध्यम से कटिंग आई।
ओके, हाँ, यानी कि जब ये जब ये हो गया उसके बाद यकीन हुआ ना।
नहीं, पहले भी इसके बारे में चर्चा चलती आ रही थी कि ऐसा प्रावधान होगा, ऐसा होगा।
नहीं, चर्चा होती थी हटेगा नहीं हटेगा, आप पॉइंट से हट जाते हैं।
जी
हम जो बात कह रहे हैं उस पॉइंट पर रहिए ना। हमने दो सवाल किए कि आपको कब यकीन हुआ या पूरे भारत को कब यकीन हुआ, एक तो पॉइंट ये, तो आपने जो बताया उसके अनुसार यही कि जब हो गया। दूसरा ये, आपको या पूरे भारत को कब से पता था कि ये काम हो रहा है?
जी
पता था किसी को? नहीं पता था।
अभी लास्ट टाइम में आके पता चला था।
लास्ट टाइम में आके पता चला था ना। उसके पहले क्या जो है आ, कौन आ, मोदी जी या फिर अमित शाह या कौन ढोलक लेकर पीट कर ये बता रहा था तीन सौ सत्तर हम जो है हटाएंगे, ऐसे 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 करेंगे, ऐसा कहीं हो रहा था?
ऐसी इंफॉर्मेशन ऐसी इंफॉर्मेशन केवल उनकी विभाग की कुछ लोगों के पास थी तो थी, बाकी किसी के पास नहीं थी।
और किसी को नहीं। हाँ, लेकिन अच्छे अच्छे जानकारों को इसकी जानकारी थी। वो कैसे थी? वो ऐसे थी कि जब बीजेपी ने वहाँ गठबंधन करके सरकार बनाया, तभी अच्छे अच्छे जो बड़े बड़े बुद्धि वाले बुद्धिजीवी लोग हैं वो समझ गए थे कि कुछ न कुछ यहाँ होने जा रहा है।
जी
और फिर जैसे ही गठबंधन के बाद सरकार गिराई गई तो बुद्धिजीवी लोग थोड़ा कंफर्म हो गए कि अब तो वहाँ कुछ होने वाला है। फिर जैसे ही वहाँ पर राष्ट्रपति शासन लगा और छः महीने पूरे हो गए और फिर दोबारा राष्ट्रपति शासन लगा दिया गया, तो बुद्धिजीवी वर्ग जो समझ रहे थे वो अब श्योर हो गए कि अब जो है बड़ा होना ही कंफर्म हो गया है। और फिर जब हो गया वो एकदम हंड्रेड परसेंट जो श्योर थे अब वो सामने आ चुका था। तो बुद्धिजीवी वर्ग में आप भी रहिए कि अगर चीज़ें हो रही हैं तो वो क्यों हो रही हैं, उस पर आप दिमाग दौड़ाइए कि आखिर वहाँ गठबंधन किया बीजेपी ने, वहाँ राष्ट्रपति शासन क्यों लगाया, सरकार क्यों गिराई, दोबारा राष्ट्रपति शासन क्यों लगाया, तो कुछ तो अंदर चल रहा।
बिल्कुल। मैं
तो वैसे ही बीएड वैलिड किया गया है, टीटी की लाइफ टाइम किया गया, जजमेंट आते ही करा दिया गया। इन चीज़ों को देखकर आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिए, और नहीं तो फिर कुछ समय और रुकिए, घोषणा हो जाए तब मान लीजिएगा।
बस नहीं नहीं नहीं, नहीं नहीं नहीं, मैं केसरी जी, ये जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है ना कि ये जो वाई, ये क्यों शब्द आता है कि ये टीईटी लाइफ टाइम क्यों किया गया, ये सबसे बड़ा,
बीएड में वैलिड ही क्यों किया गया ये बताइए, ये भी तो सवाल है।
हाँ बस यही एक,
क्यों सरकार क्यों चलेगी बीएड वालों को वैलिड करके ये सब लफड़े मोल ली। बीटीसी वाले विरोध कर रहे थे कि बीएड को ला दिया, हम लोग के पेट पर लात मार रहे हैं, तो बीटीसी वाले तो इनके विरोधी हो गए, इनके अगेंस्ट हो गए। तो क्यों सरकार ने ये करने करने गई बीएड को प्राथमिक में फिर से वैलिड किया, सवाल तो वहाँ भी उठता है।
बस एक यही बात थी कि ये लाइफ टाइम क्यों किया गया, इस वजह से मुझे कहीं ना कहीं दिखाई दे रहा है कि आने वाले समय में कुछ ना कुछ होने जा रहा है।
तो हमने पहले ही कहा कि बुद्धिजीवी वर्ग में शामिल होइए, हर चीज़ को समय से पहले देखना शुरू कीजिए। अंदर नहीं जानकारी है कोई बात नहीं, लेकिन जो चीज़ सामने हो रही हैं उस पर तो दिमाग दौड़ाइए, क्या क्यों कैसे।
हम्म। और केसरी जी पूरे एक, एक बात और कहूंगा मैं आपसे, प्रवीण का ये भी कहना है सौ फीसदी कि हर हाल में हर कीमत पे नवरात्रों के आसपास तक नियुक्ति मिल जाएगी
नवरात्र कौन से महीने में,
सितंबर।
और हम क्या बताते हैं, महीने दो महीने तीन महीने। <laughs>
हाँ, तो मैं ये बात जरूर मालूम करूंगा उस आदमी से, हालांकि मैंने पूछा है प्रवीण से कि मैंने कहा क्या आप उनके टच में हो या कोई कनेक्टिविटी है, तो वो ये कहता है कि मेरा पुलिस से कोई लेन देना नहीं है, मैं पुलिस को जानता तक नहीं, मेरा कुछ मेरा कोई टच नहीं।
क्यों कोई क्यों कहेगा कि नहीं वो कोई अगर
हाँ, दोनों की दोनों की बातें में बस इतना ही अंतर है कि हम दो आदमी बातें कर रहे हैं और बातें लगभग सेम ही है हम दोनों की।
कोई अगर मेरी बातें अपने लैंग्वेज में बोल रहा होगा अपने शब्दों का यूज करके, तो वो क्यों कहने जाएगा? वो तो यही कहेगा ना कि नहीं मेरी बातें हैं, क्रेडिट तो वो खुद लेगा ना। खैर वो जो भी हैं जैसा भी कह रहे हैं, इस वजह से भी कह रहे हैं, कुल मिलाकर पॉजिटिव कह रहे हैं, यही काफ़ी है। और हाँ हंड्रेड परसेंट ये भी तय है कि जो पहले नेतृत्व किया है या याची वाची बनाया जो कुछ भी, उसने पैसे हंड्रेड परसेंट खाए हैं।
हम्म। चलो खान दो, वो अब मैं वो मैटर नहीं करता मामला। अब खुशी की बात यह है कि परमात्मा का नाम लेकर के हम लोग खुश रहे। आने वाले महीना दो महीना में काम होने जा रहा है, सरकार अपन लोग को देने जा रही है नियुक्ति, ये ये कटु सत्य है।
हम्म और चीज़ के पीछे और किसी भी चीज़ के पीछे इस तरीके से ना पड़ जाइए, इतना पिंच नहीं किया जाता है। फ़ोन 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 आपको जब कहा जा रहा है आप कर नहीं रहे हैं, और आप जानते हैं कि जो व्यक्ति अगर आ, इतने लोगों से जुड़ा है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि फ़ोन हमेशा चौबीस घंटे बस वो फ़ोन ही रिसीव करता रहेगा।
जी
अब सबकी अपनी लाइफ भी होती है, ठीक है।
जी,
चलिए काफ़ी लंबी बात हो गई है, आप हमें लगता है आंसर मिल गया होगा, संतुष्ट भी हो गए होंगे।
ठीक ठीक ठीक, मिल गया मिल गया मिल गया मिल गया।
हाँ चलिए, तो ग्रुप में रहिए, जानकारी लेते रहिए, रखते हैं फिर।
धन्यवाद, नमस्कार।
हम्म।